हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं exercise 14.3 का क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं क्या है। Run scored by two teams A and B on the first 60 balls in a cricket match are given below. दो टीम है, टीम ए और टीम बी। उन्होंने पहली 60 बॉलों पे रन स्कोर किए हैं, वो यहाँ पे हमें दिखा रखे हैं कि पहले 1 से 6 बॉल में उन्होंने 2 रन गेन किए हैं, टीम बी ने 5 रन गेन किए हैं। 7 से 12 पे उसने 1 रन गेन किया है, टीम बी ने 6 रन। इस तरीके से हमें डाटा गिवन है। तो represent the data of both the teams on the same graph by frequency polygon. तो फ्रीक्वेंसी पॉलीगन ग्राफ की हेल्प से हमने इन दोनों टीम्स को रिप्रेजेंट करना है अपने ग्राफ पे। साथ में हिंट गिवन है, first make the class interval continuous. अब आपके एग्जाम्स में ऐसे आपको गिवन नहीं मिलेगा हिंट, तो आपको देखना पड़ेगा जो आपका इंटरवल है। देखो 1 से 6 गिवन है, फिर 7 से 12 गिवन है, तो 6 और 7 के बीच में 1 का डिफरेंस आ गया, तो क्लास इंटरवल हमारा कॉन्टिन्यूस नहीं है। कॉन्टिन्यूस कैसे होता, 1 से 6 होता, 6 से यहाँ पे 12 होता, ऐसे होता, तो फिर 12 से 18 होता। तो यहाँ पे देखो ये 12 है, ये 13 है, तो डिसकॉन्टिन्यूस हमारा जो है इंटरवल गिवन है। तो पहले हमने इसको कॉन्टिन्यूस बनाना होता है। अब कॉन्टिन्यूस बनाने का तरीका तो मैंने प्रीवियस क्वेश्चन, शायद क्वेश्चन नंबर 4 था, उसमें भी बताया था, तो यहाँ पे फिर दोबारा डिस्कस कर लेते हैं एक बार और देखते हैं कैसे करना है। तो हमें ये इस तरीके से टेबल गिवन है, जो नंबर ऑफ बॉल्स हैं और टीम ए और टीम बी का हमारा स्कोर कार्ड गिवन है। तो हमने क्या कर लेना है, सबसे पहले इस इंटरवल को कॉन्टिन्यूस बनाना है। अब कॉन्टिन्यूस इंटरवल किस तरीके से बनता है वो देखते हैं। अब देखो सबसे पहले हमें क्या करना है, 1 से 6 है, 7 से 12 है, 6 और 7 के बीच में डिफरेंस कितने का है, 1 का। तो 1 को 2 से डिवाइड करो, 1 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 0.5 आ गया। इस 0.5 को क्या करो, लोअर लिमिट, लोअर क्लास में से तो सब्ट्रैक्ट कर दो और अपर क्लास में उसको ऐड कर दो। ठीक है, तो कैसे करेंगे, 1 में से 0.5 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या बन जाएगा 0.5, और 6 में इसको 0.5 को ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा 6.5। ऐसे ही 7 में से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या बन जाएगा 6.5, 12 में ऐड करेंगे तो 12.5, 13 में से सब्ट्रैक्ट किया तो 12.5, 18 में ऐड किया तो 18.5। अब देखो इंटरवल हमारा कंटिन्यूस बनता जा रहा है, 6.5 है, 6.5 से स्टार्ट हो गया, 12.5 था 12.5 से स्टार्ट हो गया। इस तरीके से हम क्या करेंगे, अपना कंटिन्यूस इंटरवल बना लेंगे। ये आ गया हमारे पास कॉन्टिन्यूस इंटरवल। अब बनाना है हमने फ्रीक्वेंसी पॉलीगन। अब फ्रीक्वेंसी पॉलीगन बनाने के लिए हमें क्या करना होता है, अपने इंटरवल का हाफ लेना होता है, क्लास मार्क्स बनाने होते हैं। अब कैसे करते हैं, अब आपको ये वाली कॉलम भूल जाना है, इसका कोई रोल नहीं है। अब अब हमारा इंटरवल ये है। क्लास मार्क्स कैसे बनते हैं, lower class plus upper class divided by 2। Frequency polygon बनाते टाइम ही आपने ये करना है बस। तो कैसे बनेगा हमारी क्लास क्लास मार्क्स जो बनते हैं वो बनते हैं लोअर क्लास प्लस में upper class divided by two. इसको और इसको ऐड करो, टू से डिवाइड कर लो, तो कैसे बनेगा हमारी कॉलम वो देखते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट क्लास जो आ जाएगी वो क्या आ जाएगी, 6.5 में 0.5 ऐड किया तो कितना आ गया हमारा 7, 7 को 2 से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा 3.5। तो फर्स्ट की क्लास मार्क्स आ गए 3.5। सेकंड को ऐड करते हैं, 6.5 को और 12.5 को ऐड करेंगे, 12 और 6 18 और 0.5 और 0.5 1 हो जाएगा, 18 और 1 19, 19 का हाफ होता है 9.5। ऐसे ही 12.5 को 18.5 को ऐड करेंगे तो 31, ये आ जाएगा हमारा 15.5। 18.5 और 24.5 को ऐड करते हैं तो हमारा आ जाएगा 43 और 43 का आ जाएगा हमारा 21.5। इस तरीके से दोनों को ऐड करते चले जाओ और 2 से डिवाइड करते चले जाओ, क्लास मार्क्स आ जाएंगे। और बिल्कुल इजी स्टेप्स क्या है, देखो इनमें देखो ध्यान से, 6.5 था 3 ऐड कर दिया, 3 ऐड किया तो 9 हो गया, 12 में 3 ऐड किया 15 हो गया, 18 में 3 ऐड किया 21, 24 में ऐड किया 27, 3 3 ऐड करते चले जाओ, ये हो जाएगा 33.5, फिर आ जाएगा 39.5, 42 में 3 ऐड करेंगे तो 45.5, 48 में ऐड करेंगे तो 51.5, 54 में 3 ऐड करेंगे तो 57.5। अब इनको सोल्व भी करके देख लेना, यही वैल्यू आएंगी। ये आपके लिए छोटी सी ट्रिक थी, दो तीन में ट्राई करके हम इजीली बना सकते हैं। अब इसका करना है हमने ग्राफ प्लॉट, इसको आपको भूल जाना है, इसका कोई यूज नहीं है अब, क्योंकि ये डिसकंटिन्यूअस था, अब हमारा कॉन्टिन्यूअस बन चुका। क्लास मार्क्स यूज करने हैं, टीम ए और टीम बी यूज करनी है। अब ग्राफ अपना प्लॉट करते हैं। अब ग्राफ प्लॉट करते टाइम हमने क्या लेना है, एक तो हॉरिजॉन्टल लाइन लेनी है अपनी, ये इस तरीके से ले लेंगे हम, ये हमारी हो जाएगी हॉरिजॉन्टल लाइन, और एक लेनी है हमने वर्टिकल लाइन, ये हमारी हो जाएगी वर्टिकल लाइन। क्लियर है। अब देखो जो क्लास मार्क्स हैं उसको ले लेते हैं हम हॉरिजॉन्टली, ये हो गए हमारे क्लास मार्क्स, और वर्टिकली हम ले लेंगे अपनी यहाँ पे जो भी हमारे स्कोर कार्ड है, वर्टिकली ले लेंगे अपने रन स्कोर, जो भी रन स्कोर किए गए हैं। ठीक है, क्लास मार्क्स का इंटरवल देखो 3.5 से स्टार्ट है, तो ये तो जीरो हो गया हमारा, ये आ जाएगा हमारा 3.5, फिर लेंगे 9.5, फिर 15.5, फिर 21.5, फिर आ जाएगा हमारा 27.5, फिर आ जाएगा 33.5, फिर आ जाएगा हमारा 39.5, नेक्स्ट है हमारा 45.5, उससे नेक्स्ट है हमारा 51.5 और लास्ट जो है वो है 57.5। इस तरीके से हमने मार्किंग कर ली। उसके बाद देखते हैं अपने रन स्कोर जो मैक्सिमम है 10 तक गए हुए हैं दोनों टीम्स के, तो हम यहाँ पे क्या ले लेते हैं, वन वन मार्क्स ले लेते हैं, 1 2 3 4 5, 1 1 की स्केलिंग यूज कर रहे हैं हम, 6 7 8 9 और 10। ये रन स्कोर्ड हो गए हमारे। अब हमने क्या करना है, अपना फ्रीक्वेंसी पॉलीगन ड्रॉ करना है फॉर टीम ए। उसको हम यूज करेंगे अपने ब्लैक स्केच से मार्क करेंगे, देखते चलते हैं। टीम ए के 3.5 पे कितने रन स्कोर्ड हैं, टू, टू रन स्कोर्ड, ठीक है। तो ये देखेंगे 3.5 पे 2 रन स्कोर्ड है तो 2 पे हम डॉट लगा लेंगे। फिर 9.5 पे है 1, तो यहाँ पे आपको अच्छे से दिख रहा होगा 9.5 पे कितने रन स्कोर्ड हैं, 1, तो 9.5 पे लेंगे हम 1 पे मार्क लगा लेंगे। फिर 15.5 पे है 8, तो 15.5 पे हम ड्रॉ करेंगे अपना 8 पॉइंट। फिर 21.5 पे है 9, तो नेक्स्ट वाले पे 21.5 देखेंगे और ऊपर चलते जाएंगे और ये 9 पे पॉइंट लगा लेंगे। और फिर है हमारा 27.5 पे है 4, तो हम यहाँ पे जाएंगे और 4 पे मार्क लगा लेंगे। तो इस तरीके से हम मार्किंग करेंगे आगे तक। तो इस तरीके से मैंने मार्किंग कंप्लीट कर ली है सभी जो भी हमारी टेबल थी क्लास मार्क्स को देखते हुए, और रन स्कोर पे हमने डॉट लगा लिया। अब हमने क्या करना है, इन डॉट्स को ज्वाइन करना है। यहाँ से स्टार्ट हुआ है, आप जीरो से भी स्टार्ट कर सकते हैं इसको, नहीं तो यहाँ से स्टार्ट कर दो। ऐसे पहले इस पे गए, फिर इससे जाना है हमें इसके ऊपर, अपने हैंड से आपको ड्रॉ करना है ये, फिर थर्ड वाली इस पे चलना है, फिर इस पे, फिर इस पे, और फिर इससे ऊपर इस पे जाएगा, और फिर हमारा इसके ऊपर आएगा, और फिर हमारा लास्ट पॉइंट ये है। इस तरीके से आपने क्या कर देना है, frequency polygon of team A draw कर देना है। तो इसको लिख भी देंगे यहाँ पे क्या है हमारा ब्लैक पेन से टीम ए है। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया किस तरीके से हमने प्लॉट किया है फ्रीक्वेंसी पॉलीगन टीम ए का। नेक्स्ट देखते हैं टीम बी का किस तरीके से प्लॉट करेंगे। अब देखो 3.5 पे टीम बी, 3.5 पे टीम बी का क्या है स्कोर कार्ड 5, 3.5 पे 5 है तो 5 पे मार्क लगाएंगे। फिर 9.5 पे है 6, तो 9.5 पे हम मार्क लगाएंगे 6। फिर 15.5 पे है 2, तो 15.5 पे हमारा है 2, तो 2 पे आ गया। फिर 21.5 पे है हमारा 10, तो हम 21.5 पे जाएंगे 10 के ऊपर। फिर है हमारा 27.5 पे 5 है, तो 27.5 पे हम लगाएंगे अपना 5 के ऊपर पॉइंट, ये आ गया। इस तरीके से हम सारे के सारे पॉइंट ड्रॉ कर लेंगे।
तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे मार्किंग कर ली। अब हमने क्या करना है, इनको ज्वाइन कर देना है। जीरो से स्टार्ट भी कर सकते हैं इस तरीके से, अगर आप करना चाहो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ से हमने करना है पहले अपने सेकंड वाली लाइन के मार्क को ज्वाइन। यहाँ से यहाँ मत कर देना, ये थर्ड वाली लाइन का है, इसको करना है थर्ड वाली लाइन से ज्वाइन। फिर अपनी फोर्थ पे जाना है, फोर्थ लाइन ये है, इसको ऐसे ज्वाइन करेंगे। फिर चलेंगे फिफ्थ के ऊपर, फिर चलेंगे सिक्स्थ लाइन पे, फिर चलेंगे अपनी सेवन्थ पॉइंट पे, फिर एट्थ पॉइंट पे, फिर नाइन्थ पॉइंट पे, फिर टेंथ पॉइंट पे। इस तरीके से ड्रॉ करना है और इसको लिख देंगे टीम बी। आई होप आपको समझ में आ गया है किस तरीके से हमने फ्रीक्वेंसी पॉलीगन ड्रॉ किया है। कोई भी डाउट अगर आपको किसी प्रकार का लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching this video. Thanks.